गल स्कूलिंग वीजा धी पर रहे थेने क्या देखों साथ को सवाल अंदने कोई जानना चाहना है चाहे तुसे आपने बच्छे लए कैनेडा स्कूलिंग वीजा ली प्रलाई करना या फिर छेडी जान राखना है और अगर आपका गल करी यह समा बहुत काट रहे गया है कि में तुसी सारी formalities complete कार साग देओ, कड़ी-कड़ी गलना दते आनरा के, फड़ा-फड़ा प्लाई कार साग देओ, इस देओ पर पूरा फोकस कार दे हुए है, complete information तो अड़ना साजी करांगे, स्वागत है जी सारां दा मेहा हर जोक और डिटेल विच पूरी information तो अड़ना स जा रहे हां था, पहला था जुरूर दसों के टाइम किनना बचे है, दोवे ही, अगर आपा कैटेगरी जी गल कार देओ, केड़े स्टुडेंट्स आपा मान साग देओ, क्या अप्लाई कार साग देने, और फैनेशल जी गल करिए, समा विजी में गल करिए, एक मही तक अप परचुनिटी है, स्टुडेंट्स थे, पेरेंट्स वस्ते और स्टुडेंट्स वस्ते, थाड़ क्लास आवर्ड, वो भी बच्चा 11 तक स्कूलिंग वीजा दे थो अप्लाई कर सकता है, वो देनाल पेरेंट्स भी नाल जा सकता है, एक जिननों केंदे का लुभावना, एक स्कीम हो जान दी है, कि स्टुडेंट्स देनाल पेरेंट्स जान दे चाहान है, यह उत्थे दे जड़ा कल्चर देखना चान दे है, यह रीजन है कि छोटा बच्चा जड़ा नहीं जा सकता है, मा या बाप दी सपोर्ट चाहे दी है, तो कही वरी दोना द भी अपलाई जान दी इनकम बहुत अच्छी है, इनकम मतलब कोई रेंटल आ रही है, या कोई एक जन्नो कहने है कि स्टैस्टिस्टिकल इनकम एक नदी कठी आ रही है, तो दोनों भी कठी कर सकते है, हून जेड़ा इनननो केडी गिलना दा त्यान दखना चाहिए, कि हफते दस दिन जा स परसंटेज दी कोई प्राब्लम नहीं, बट अस्ट्रेलिया वस्ते 60% इच सनु चाहिए, आइल्स नहीं चाहिए, मेडियम अफ इंस्ट्रक्शन इंग्लिश देन आलतो से अप्लाई कर सकते हो, फैनेंशल डेकुमेंट्स दोनों कंटरियां वस्ते कामन है, वहत अच्छे चाहिए, इंकम टेक्स रेटरन दो साल दियां, फैनेंशल तो अच्छे श्ट्रोंग होने, वह जरूर होने चाहिए, और तुसी डिसाइड करना है, कि पेरेंट्स द भी चाहिज जाए गारजिन किन्ने जाना है, क्योंकि यह जाए गारजिन तुसी नहीं जाओगे, तो फि वस्ते एमोशनल सपोर्ट भी रन दिया, तो स्टूडेंट वस्ते भी ओचीज बहुत अच्छी है, बार बार मैं दसूंगी, फैनेंशल डेक्मेंट्स तो अड़े ठीक होने चाहिए, फिर भी तो अनों कोई प्रोब्लम आन दिया, तुसी साड़े टीमनाल कंटेक्ट कर सक असे तो हमनों दासते हैं कि किनी आईटी आड चाहिए, किनना तो अग्जेक्ट अमाउंट चाहिए, शोकरन वस्ते, फीस अस्ट्रेल कैनेड़ा दिते, जस्ट चार कलग रुपया तो अड़े जानी, साड़े तिन चाल लख रुपय, छे मिन ने दी फीस जानी है, तुसी सोचो एक इनक लुपावना कि तो सी जाड़े तेंचाल अकर पे फीस दे कि माबाब दोनों जा सकते हैं बच्चे देना, और बच्चा इन्नी सस्ती फीस पढ़ रहा है, कि जड़ा तो अड़ा जान दा सपना से गाट, ओ तो अड़ा हो रहा है बच्चे देना, जी बिलकु पहर दो एक रखना आठीपोर एपर और के री कंट्री दे चौईस कर दे, प्रोसस में थे बाद मुझ सेमी रहा है, ऑसी दोनों कंट्री स्टिश देंगान में तरफ सी देनमें पार प्रेसेंट्री में पुरे गां मैं देचलों चाएज देना, चार बच्चत देनिये पश जमा करानी है, फीज जमा करान दे बाद तुसी जड़ा है, वीजा फाइल लगानी है, यह भी सारा प्रोसस मेरे खाल डेड़ तो दो मिन ने दे अंदर अंदर दा है, लेकिन टाइम समा बहुत काट रहा गया, जिननी जल्दी तुसी अपलाई करोगे, उनना ही बेटर है, नह आमने जी में दसे है, नविगेटर्स ओवरसीज, कैनाडा दी गवर्मेंट वलो, ऑस्ट्रेलिया दी गवर्मेंट वलो, स्कूलिंग वीजा ली मानता प्राप्त कम्पनी है, तो देखो, आजकल देख देख देया, मार्केट विज कही तरह दी नभी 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 और कंपनी आ जानती है, किस्ते प्रोसा करिए, किस्ते ना करिए, एक बड़ा सवाल हों दे आती है, जहे है विच नविगेटर्स ओवरसीज, जो पिछले स्थाइठाइज साला तो इस फिल्ड विच काम का रहे है, और अगर मैं दुबारा गल रिपीट करां के, कैनेडा गौर्मेंट वलो और अस्ट्रेलिया गौर्मेंट वलो स्कूलिंग वीजा लेही मानता प्राप्त कंसल्टेंट कंपनी असी कह साग देया, तुसी जरूर प्रोसेदेना इना तो अपलाई करवा साग दियो, आपने बच्चे दा स्कूलिंग वीजा चाहे के तो आड़ा मन कैनेडा स्कू गेटर ओवर सीजे ओफिस विजिट करो, ताके डॉकमेंट जी असेस्मेंट किती जाये, तो आड़े तो भी डिटेल वीज सारी इंफोर्मेशन लई जाये तो आनू सही टांग समझाया जा सके, क्योंकि समा काट रहेग है, मैं डेडलाइन तुसी जरूर एक परी दास दो क कदो तक अप्लाइ कार देना चाहिए अगर किसी ने प्रसेस शुरू करना है, एक मई जड़ा लास्ट एडलाइन है, उस तो पहला आनगे क्योंकि एक मई लास्ट है, तो पहले ही तुसी आके अप्लाइ करोगे, चलो ठीक है, मैंनो उमीद है, जिना ने भी अप्लाइ करना टाइमली तुसी ज़रूर अपना प्रसेस शुरू कर दो, बहुत बहुत थैंक्स मैं में इंफरमेशन तुसी सारी चंगेट अंगनाल पूरी समझा दीती है, जिस विच कोई भी डाउट नहीं नजर आ रहे है, फिर भी कोई डाउट है, लास्ट विच दुबारा गल कहूं